Hello and welcome to our channel Sangeeta Teacher. बच्चों, आज हम अपने एट स्टैंडर्ड मराठी सुलभ भारती टेक्स्ट बुक का लेसन नंबर टू मी चित्रकार कसा झालो इसका थर्ड पैसेज लर्न करेंगे। So are you all ready? चलो लेट्स स्टार्ट. तो हमारा जो आज का जो थर्ड पैसेज है वो है पेज नंबर थ्री पर, जिसका स्टार्टिंग वर्ड है आता हेच पहा अप टू आनंदानं भरलेलं राहील। सो क्वेश्चन नंबर वन, उतार्यात आलेल्या दोन मराठी महिन्यांचा उल्लेख। उतारा मतलब पैसेज। इस पैसेज में दो मराठी मंथ के नाम दिए हुए, उल्लेख मतलब मेंशन किए हैं, तो वो कौन से हैं? आंसर श्रावण आणि चैत्र। नेक्स्ट, उतार्यात आलेली दोन झाडे, पैसेज में दिए गए दो ट्री के नाम। आंसर बकुळ नांदरुकी। नेक्स्ट, गावात भरणारा बाजार, गांव में जो मार्केट भरता था उसे क्या कहा गया है? आंसर आठवडा बाजार मतलब वीकली मार्केट। आयते कपडे विकणारा, आयते कपड़े मतलब रेडीमेड गारमेंट्स जो सेल करता था वो कौन था? आंसर म्हादू। नेक्स्ट, म्हादू या प्राण्यावर माल लादायचा। म्हादू जो कैरेक्टर है वो कौन से एनिमल पर उसका जो लगेज था वो रखता था? आन्सर घोड्यावर। नेक्स्ट, थोर शास्त्रज्ञाचे नाव, मतलब थोर मतलब ग्रेट और शास्त्रज्ञ मतलब साइंटिस्ट, तो कौन से साइंटिस्ट का नाम दिया है यहाँ पर? आंसर आर्किमिडीज। नेक्स्ट है मातीची वैशिष्ट्ये मतलब स्पेशलिटी ऑफ सॉइल, मिट्टी, मिट्टी का क्या, मिट्टी की क्या स्पेशलिटी है? आन्सर लाल भडक, मऊशार आणि लोण्यासारखी। लाल भडक मतलब एकदम रेड कलर की है, मऊशार मतलब एकदम सॉफ्ट है और लोण्यासारखी, लोण्यासारखी एकदम सॉफ्ट आहे ती, मऊ मतलब एकदम सॉफ्ट है, लाइक बटर। नेक्स्ट, मूर्ती बनवण्याचे उद्योग या ठिकाणी, मतलब मूर्ति जो बनाते थे वो कौन सी जगह पर बनाते थे? आंसर गोठ्याच्या मागच्या बाजूला। गोठा मतलब जहाँ पर गाय को बांधते हैं, उनका जो हाउस होता है, शेड जिसे हम कहते हैं, तो उसके बैक साइड में मूर्ति बनाते थे। और मंदिराजवळच्या बकुळीच्या झाडाखाली, मंदिर के बाजू में एक ट्री था, तो उस ट्री के नीचे बकुळीचं झाड होतं, त्याच्या खाली सुद्धा मूर्ती बनवण्याचं काम चालायचं। नेक्स्ट आहे मूर्तीला तडे जाऊ नयेत यासाठी लेखकाला सापडलेला उपाय। मतलब मूर्ति जब वो बनाते थे तो उनको क्रैक जाता था, तडे मतलब क्रैक जाना, तो वो अवॉइड करने के लिए उन्हें कौन सा सोल्यूशन मिला? आन्सर, गाईचे शेण लावून त्यावर घोड्याची लीद लावणे। गाईचं शेण, शेण मतलब कावडंग, तो उसको कावडंग में मिक्स करते थे और उसके ऊपर क्या लगाते थे? घोड़े की लीद। लीद मतलब अगेन शेण ही होता है घोड़े का। आन्सर नेक्स्ट, लाल भडक मातीतून तयार केल्या जायच्या, मतलब रेड जो मिट्टी थी उससे क्या तैयार किया जाता था? आन्सर मूर्ती। ओलं असताना जसे असते तसे वाळल्यावरही असते, मतलब जैसे वो गीला दिखता है वैसे ही वो सूखने के बाद भी दिखता है, तो वो क्या है? आन्सर शेण मतलब कावडंग। नेक्स्ट है, घोड्याच्या शेणाला म्हणतात। घोड़े का जो हॉर्स का जो, जो उनका जो काउडंग, काउडंग नहीं बोलते हैं, उनका जो शेण होता है घोड़े का, हॉर्स का, तो उसे क्या कहा गया है? आंसर लीद। नेक्स्ट है, आर्किमिडीज ने न्हाणीघरात उच्चारलेला शब्द। आर्किमिडीज ने जब वो नहा रहे थे तो बाथरूम में यूज़ किया हुआ वर्ड कौन सा है? आंसर यूरेका। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखकाने पाठात कलेसंबंधी वर्णिलेले दोन विषय, मतलब ऑथर ने इस लेसन में आर्ट के बारे में दो टॉपिक बताए हैं, एक्सप्लेन किए, तो वो कौन से हैं? आंसर चित्रकला आणि मूर्तिकला, जिसे शिल्पकला भी कहते हैं, ड्राइंग और स्कल्पचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंग बदला। गाय बैल, घोडा घोडी। वचन बदला। महिना महिने, ढलप्या ढलपी, तडे तडा, गाय गाई। विशेषणे व विशेष्ये जोड्या लावा। मऊशार माती, माध्यमिक शाळा, आठवडे बाजार, आयते कपडे। नेक्स्ट, अव्यये ओळखून प्रकार लिहा। गावातील मंदिराजवळच्या बकुळीच्या झाडाखाली आमचा उद्योग चालायचा। ये क्वेश्चन है। आन्सर जवळच्या हा याचा कुठला प्रकार आहे? शब्दयोगी अव्यय। आणि खाली हा प्रकार आहे, हा सुद्धा शब्दयोगी अव्यय आहे। सो I hope इस पैसेज के क्वेश्चन आंसर्स भी आपको अच्छे से लर्न हुए रहेंगे। तो बच्चों अभी पैसेज नंबर वन और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड के जो वीडियो की लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।